It's full, it's down the ground.
Cricket की खबरों के लिए IndiaTV cricket YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाएं। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका IndiaTV cricket पर। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी, मेरे साथ है वैभव भोला। और भारत ने ना सिर्फ मैच जीता है बल्कि सीरीज में भी जीत दर्ज की है। इस सीरीज से पहले भारत ने पिछली सीरीज भी जीती थी और अगर आंकड़ों की बात की जाए तो ये छठी सीरीज जीत भारत की झोली में आई है। बहुत ही बड़ी जीत वैभव कहेंगे, जिस तरीके से भारतीय टीम को हमने लड़खड़ाते हुए शुरुआत में देखा और जो तीसरा दूसरा मैच team india जीती उसमें भी ऐसा लग रहा था कि शायद जीत से थोड़ा दूर है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए वाली कहावत वहां फिट हुई और यहाँ जीत।
देखिए जोसना, ये T twenty world cup year है और जब इंडियन टीम इस सीरीज में गई थी तो इंडियन टीम का जो माइंडसेट था वो बहुत क्लियर था कि आपको इस सीरीज को बतौर एक्सपेरिमेंट के तौर पे खेलना है। और हमने देखा भी देखा भी कि इंडियन टीम ने पहले मैच से लेके आखिर मैच तक अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स किए।
एक्सपेरिमेंट ही किया है।
हाँ। कभी आपने अलग ओपनिंग कॉम्बिनेशन को खिलाया, हाँ। कभी आपने अपना मिडिल ऑर्डर में बदलाव किया, हाँ। कभी आपने स्पिनर्स अपने चेंज किए, आखिर में आप फिर आकर छह गेंदबाजों के साथ मैदान पर उतरे। तो इंडियन टीम के लिए इस सीरीज का जो एक टारगेट था सिर्फ एक्सपेरिमेंट करना था। अच्छी बात यह है कि एक्सपेरिमेंट करने के बावजूद इंडियन टीम आखिर में इस सीरीज को तीन दो से जीती है। दो एक से सीरीज में पिछड़ने के बाद, यानी कि पिछले दोनों मैच इंडियन टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए जीते हैं और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले इस टीम को एक शानदार बूस्ट मिल गया है, क्योंकि आप चाह रहे थे कि जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जाएं, जो आपके सारे एरियाज हैं, सारे बेसिक्स हैं, वो अच्छी तरीके से कवर हों। 2019 वर्ल्ड कप वाले हालात ना पैदा हो जाएं कि आपको ये ना पता हो कि चार पे कौन खेलेगा, पांच पे कौन खेलेगा। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले इस सीरीज जीत के बहुत मायने हैं। और भारत ने सिर्फ पिछली छह सीरीज नहीं जीती, इंग्लैंड को लगातार तीन टी ट्वेंटी सीरीज में भारत ने हराया, यानी कि ये दिखाता है कि क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट में इंडियन टीम का जो डोमिनेशन है वो हर गुजरते मैच, हर गुजरते दिन के साथ बहुत बड़ा होता जा रहा है।
अच्छा, इस सीरीज के साथ क्या रैंकिंग में भी बदलाव आएगा?
देखिए, इस सीरीज को अगर इंडियन टीम चार एक से जीतती तो भारतीय टीम नंबर वन पर पहुंच सकती थी, लेकिन जो भारतीय टीम दो मैच हार गई, तीन मैच इंडियन टीम जीती, तो ये थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट रहेगा कि सीरीज जीतने के बावजूद भी इंडियन टीम फिलहाल नंबर दो पर रहेगी।
नंबर वन पे होती, हाँ। नंबर टू पे।
लेकिन ठीक है, नंबर दो नंबर एक मायने नहीं रखता।
अच्छा, हाँ,
जो मायने रखती है वो चीज ये रहती है कि आप सीरीज जीतें, आप वर्ल्ड कप की तैयारी अच्छी करें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
जीते और आपने नंबर वन टीम को हरा के सीरीज जीती है।
और सबसे अच्छी बात अब दिख रही है, मैच खत्म होने के बाद कप्तान Virat Kohli और Rohit Sharma जिस तरीके से मुझे बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं।
हाँ, बात करते हुए नजर आए। हाँ।
और देखिए, मैं तो हमेशा चाहता हूं
अच्छा, ये इसी तरह की बातचीत ना परसों वाले मैच में भी नजर आई थी, जब लास्ट के चार ओवर में विराट थे नहीं तो आके हैंडशेक किया, हाई फाई किया।
आखिर में हैंडशेक किया और देखिए शायद थोड़ी खबरें मेरे को इंडियन टीम के जितने भी प्लेयर्स हैं उनसे भी मिल रही हैं कि अब हर गुजरते वक्त के साथ थोड़ी सी चीज़ों में जो कई बार कुछ खटास होती है वो कभी ना कभी मिठास में बदलती है, तो वो मिठास शायद इस रिश्ते में और वापस आ गई है।
हम्म, हाँ, दूर हो रही है। हाँ,
और जो आज हमें इस रिश्ते की जो मिठास थी वो शुरुआत में ओपनिंग में देखने को मिली, तो उसको मैंने बहुत इंजॉय किया, वो मुझे बहुत मजा आया।
हम्म, शानदार मिठास थी, छियानवे रन की पार्टनरशिप की मिठास थी।
वीरेंद्र सहवाग ने तो एक ये ट्वीट भी किया, रबड़ी और जलेबी साथ में आ जाए तो रोहित और विराट अगर बल्लेबाजी कर रहे हैं तो ऑल इन ऑल बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इंडियन टीम का, आपने सीरीज जीती है और आपने ऑलमोस्ट हर बेसिक्स को कवर कर लिया, एरियाज कवर हैं।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ लेकिन फील्डिंग में अभी भी काम करने की जरूरत है।
अब सोचिए फील्डिंग में जरूर काम करने की जरूरत है, लेकिन अच्छी बात यह कि अभी देखिए जसप्रीत बुमराह नहीं थे, मोहम्मद शमी नहीं थे, फिर भी आपने सीरीज को जीता है।
हाँ बिल्कुल। अच्छा वैभव, अब इस सीरीज के साथ ही मैं आपसे कुछ जुड़े हुए दो तीन सवाल पूछना चाहूंगी। पहला ये कि क्या जो आज पांचवें मैच की टीम थी, क्या ये फाइनिंग फाइनल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, लीविंग टू प्लेयर्स अपार्ट? वो तो हिस्सा होंगे ही।
नहीं नहीं अभी नहीं नहीं अभी तो मेरे साथ, हाँ अगर ऑलमोस्ट देखा जाए ये टीम आपको खेलती हुई नजर आ सकती है, लेकिन सूर्य कुमार यादव तो आज भी खेले, वो आगे अब जरूर खेलेंगे, बिल्कुल खेलेंगे।
हाँ वो तो हिस्सा होंगे। हाँ क्या हम सूर्य कुमार को खेलते हुए दे सकते हैं? हाँ मैं वर्ल्ड कप की बात कर रही
अब हाँ। जिस तरीके का परफॉर्मेंस उनका दो मैच करा है तो आप उनको कोई भी कोई भी आप दूर दूर तक भी सोच में उनको आप बाहर नहीं करेंगे, अनटिल अनलेस वो आईपीएल में कुछ ज़्यादा अच्छा ना करें या जो दो नई सीरीज प्रपोज हुई हैं न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के खिलाफ, अगर उसमें कुछ उनका खराब परफॉर्मेंस रहता है।
हूँ। हाँ न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका।
हालांकि मेरा मानना है कि इंडियन टीम ज़रूर उस, अब ये इंडियन टीम काफ़ी ज़्यादा मुझे एरियाज कवर नजर आ रहे हैं। अब सिर्फ एक एक ऑर्डर भी फाइनली होना चाहिए।
अच्छा ये ये ऑर्डर ऑर्डर फाइनल हो गया है? क्या हम विराट को हमेशा नंबर ओपनिंग बल हाँ
मैं तो मैं तो चाहता हूं, अगर एज अ आप मेरी बात करेंगे, मैं तो हमेशा ही चाहता हूं कि कप्तान Virat Kohli वो पहली बॉल जरूर खेलें या दूसरी बॉल जरूर खेलें टी ट्वेंटी मैच में। और आज आपने देखा भी कि जब विराट और रोहित साथ में थे तो विराट एक समय ऐसा लगा कि जो एक पूरी अच्छी मूवी चल रही है, हीरो रोहित हैं और छोटे भाई का किरदार Virat Kohli निभा रहे हैं। जब बड़ा भाई आउट होकर होकर गया तो फिर छोटा भाई बड़ा हीरो बन गया, फिर छोटे भाई ने सारी मूवी टेक ओवर कर ली।
तो फिर छोटा भाई बड़े भाई के किरदार में। बिल्कुल, ये जो अंडरस्टैंडिंग आज दिखी ना विराट और Rohit Sharma के बीच, बहुत शानदार थी।
लेकिन ज्योत्सना, केएल राहुल का क्या होगा अगर आईपीएल में किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से उन्होंने फिर धमाका कर दिया तो आप केएल राहुल को कैसे इग्नोर करेंगे?
मैं आपसे, आपने मेरे मन का सवाल छीन लिया। मैं यही बोल रही थी कि चलिए मोटा मोटा हमें एक तरह से टीम का प्लेइंग इलेवन दिख रहा है, ठीक है, जो प्लेयर इंजर्ड है और टीम का हिस्सा है वो तो खैर होंगे।
हम्म
केएल राहुल को कहां देखें, यही बात आपकी वाली बात, आईपीएल में अगर उनका परफॉर्मेंस पिछले बार की तरह शानदार होता है तो यानी कि लीन पैच खत्म होकर वो वापसी कर रहे हैं, वापसी वो कर रहे हैं तो फिर टीम में जगह कहां बनाएंगे और किसकी जगह बनाएंगे?
बिल्कुल। देखिए वो टॉप पंद्रह जो खिलाड़ी, टॉप पंद्रह या सोलह सत्रह खिलाड़ी जो भी वर्ल्ड कप के लिए चुने जाएंगे उसमें केएल राहुल 101% शामिल होंगे।
हम्म होंगे।
आप आज मुझसे लिखवा लीजिए।
हाँ स्टैंप लाइए।
अब बस ये देखना है कि इंडियन टीम हाँ हाँ अब बस ये देखना है कि इंडियन टीम किस कॉम्बिनेशन के साथ वर्ल्ड कप में जाना चाहेगी।
<laughs> हाँ।
तो केएल राहुल जरूर उस टीम में होंगे। हालांकि मेरा मानना है कि अब रोहित विराट से ही अब आप ओपनिंग करवाइए, क्योंकि आपके पास तीन नंबर पे अच्छे बल्लेबाज हैं, चार पे अच्छे बल्लेबाज हैं, पाँच छह पे आपके पास प्रॉपर बल्लेबाज आ गए।
ओपन कराइए। क्या केएल को तीन पे लाया जा सकता है या केएल को फिनिशर की भूमिका में लाया जा सकता है?
नहीं नहीं देखिए अब केएल राहुल को अब मेरे हिसाब से थोड़ा केएल राहुल अब वेट करें।
नहीं नहीं अभी नहीं, मतलब चलिए लीन पैच खत्म हो जाता है।
नहीं आप केएल राहुल को एज अ फिनिशर की भूमिका में भी ला सकते हैं, लेकिन अब इस टीम में बहुत ज्यादा फिनिशर है।
हाँ
देखिए ईशान किशन भी आज बाहर बैठे, केएल राहुल बाहर बैठे हुए हैं, कृणाल पांड्या आज खेले नहीं, रविंद्र जडेजा को आप भूल रही है जोसना, वो भी टीम में आएंगे, वो भी एक फिनिशर ही हैं।
हाँ खेले नहीं है। नहीं मैं बिल्कुल नहीं भूल रही हूँ।
आज वो भले ही अभी सीरीज में नहीं है, लेकिन
तो अच्छा रविंद्र जडेजा, अजिंक्य, ये क्या बोलते हैं, बाकी दो तो बॉलर्स हैं जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी।
जी
अजिंक्य ये रविंद्र जडेजा ठीक होते हैं तो वो भी फिर हमें वर्ल्ड कप देखते हुए नजर आएंगे,
वो 101% इस टीम में आएंगे और वो आएंगे राहुल चहर की जगह पे।
टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप।
ओके, ठीक है, मतलब ऑलराउंडर की भूमिका में
वो आएंगे राहुल चहर की जगह पे। तो आप सोचिए उनके आने के बाद जो आपकी बैटिंग की डेप्थ है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो फिर आपको जो छह बल्लेबाज हैं, छठे पे हार्दिक हैं, इतनी ज़रूरत होगी, उसके ज़्यादा आप मेरे हिसाब से आपको बल्लेबाजों की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए।
छठे तक तो है ही हमारे पास बल्लेबाज, फिर उसके बाद चार गेंदबाज प्लस दो एक्स्ट्रा गेंदबाज और मैं काउंट कर रही हूँ पाँच छः है ना।
बिल्कुल बिल्कुल,
So we are not short of anybody at least.
हम किसी भी चीज़ में कम नहीं है इस सीरीज में। टी ट्वेंटी टीम में बहुत अच्छी आपने एक कॉम्बिनेशन।
छह विकेट ले लिए हैं शार्दुल ठाकुर ने पिछले दो मैचेस में। अच्छा, ये थोड़ा सरप्राइज पैकेज था,
नहीं नहीं, शार्दुल ठाकुर देखिए अच्छा करते आ रहे हैं और वो एक कॉन्फिडेंस को ऑस्ट्रेलिया से, नहीं नहीं नहीं, इस कॉन्फिडेंस को उन्होंने ऑस्ट्रेलिया से कैरी किया।
भुना नहीं पा रहे ना। हाँ,
देखिए ऑस्ट्रेलिया में उनकी अच्छी परफॉर्मेंस रही, सिर्फ गेंद ही नहीं उन्होंने बल्ले से भी अच्छा किया, कमाल किया।
कैरी किया।
जो एक मैच आपको आखिरी मैच में जिसमें उनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा रहा था, तो उन्होंने उस फॉर्म को कैरी किया। देखिए पिछले मैच जो लास्ट मैच जो लास्ट ओवर था उसमें थोड़े से नर्वस जरूर नजर आए, लेकिन उन्होंने अच्छा ओवरऑल खेल दिखाया है।
तो ये जो विकेट लेने का कॉन्फिडेंस मिलता है, हाँ, रोहित और विराट साथ हैं।
देखिए मेरे को एक तस्वीर जो लगातार नजर आ रही है, मैं सिर्फ उसी को देखना चाहता हूँ, मैं सिर्फ उस तस्वीर को बार बार देखना चाहता हूँ कि मुझे Virat Kohli और Rohit Sharma इतने सालों में इतनी देर तक कभी बात करते नजर नहीं आए।
<laughs> बिल्कुल, ये थोड़ा शॉकिंग ज़रूर है, लेकिन ये अच्छा वाला स्वीट शॉकिंग है। और क्रिकेट में आजकल सब कुछ स्वीट ही हो रहा है, चाहे सिलेक्शन की बात हो, बेंच स्ट्रेंथ की बात हो, या फिर वो शॉट्स की बात हो, ताकि ये तस्वीरों की बात हो।
तस्वीरें बहुत अच्छी नजर आ रही हैं, बहुत अच्छी तस्वीरें नजर आई हैं और आप चाहते भी हैं कि ऐसी तस्वीरें आप देखिए, क्योंकि देखिए 2013 से आपके आईसीसी ट्रॉफीज का सूखा चलता आ रहा है, तो आप जरूर चाहते हैं उसको इस साल खत्म करें।
हाँ,
और देखिए दो आईसीसी की ट्रॉफी इस समय दांव पर हैं, टेस्ट चैंपियनशिप आप सिर्फ एक जीत दूर हैं, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आप ऑलमोस्ट अब तैयार नजर आ रहे हैं। तो इस साल जब आप खत्म करें तो इस साल दो ट्रॉफी एक साथ लेके जाइए, क्यों एक पे नजर होनी चाहिए आपकी? एक तो आप ऑलमोस्ट जीतेंगे, मैं तो डब्ल्यूटीसी की बात कर रहा हूँ, उसमें तो आप ऑलमोस्ट आप जीते ही हैं, सिर्फ एक आप मैच दूर हैं उसको जीतने में, फाइनल मैच जो होना है, मतलब फाइनल की एक राह है आपकी बची है।
डब्ल्यूटीसी भी हम जीत के ला रहे हैं। हाँ, जीत ही रहे फाइनल मैच।
लेकिन अब मैं जरूर चाहूंगा कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की भी आपकी टीम बहुत अच्छी नजर आ रही है। और देखिए आईपीएल की बातचीत भी शुरू हो गई है। इस समय जॉनी बेयरस्टो सनराइजर्स हैदराबाद से खेलते हैं, Bhuvneshwar Kumar के साथ बातचीत करते नजर आ रहे हैं, तो सब बात कर रहे होंगे।
जॉनी बेयरस्टो, अब अगला आईपीएल ये ओडीआई के बाद, ओडीआई के बाद।
नहीं नहीं और तो ये बातचीत अब शुरू हो गई होगी कि देखो,
अच्छा, एक वक्त ऐसा भी था वैभव, आज के गेम में पहला विकेट गिरा।
अच्छा एक एक मिनट सिर्फ मैं आपको रुकूंगा, नहीं एक इंपॉर्टेंट एक किसी ने हमसे बात की है, रायन डीएक्स हैं, इन्होंने कहा है कि हम वुमेन्स क्रिकेट के बारे में क्यों मीडिया बात नहीं करता।
हाँ जी, जुड़ रहे हैं क्या लोग हमारे साथ?
देखिए दूसरी मीडिया का तो हमें नहीं पता, लेकिन ज्योत्सना मैं, हमारा IndiaTV cricket का यूट्यूब पे पेज है, फेसबुक पर इंडिया टीवी स्पोर्ट्स पेज है, आप जाइए वहाँ वीडियोस देखिए।
हाँ, हमने, हाँ हाँ,
हम लगातार महिला क्रिकेट के बारे में बात करते हैं, लेकिन थोड़ा सा निराशा होती है कि पिछले छः में से पांच मैच में भारतीय महिला टीम हार गई है।
हारी है।
आज भी पहले टी ट्वेंटी मैच में इंडियन भारतीय महिला टीम को हार मिली है। थोड़ा जीतना भी चाहिए, तो तब ज़्यादा बात करने में और मज़ा आएगा। तो थोड़ा और बात करेंगे आगे चल के विमेंस क्रिकेट के बारे में, विमेंस खिलाड़ियों से भी आपकी मुलाकात कराएंगे।
कल भी एक मैच होने वाला है मेरे ख्याल से, कल, हाँ, आज की जीत बड़ी है और बात भी बड़ी होनी चाहिए।
बिल्कुल, तो आज लेकिन जो आज की जो बात है वो आज रखते हैं हम।
अच्छा वैभव, एक वक्त ऐसा भी था जब दूसरी बॉल पहले ओवर में एक विकेट गिर गया था, उसके बाद 130 रन बनाने के बाद वो साझेदारी टूटी और विकेट गिरा, तो उस वक्त तो दिल की धड़कनें बड़ी तेज थी, ऐसा लग रहा था इंग्लैंड बना लेगी रन।
जी देखिए, एक समय तो ऐसा आ गया था कि एक समय तो ऐसा आ गया था कि मेरे को मतलब ऑलमोस्ट आप ये मान के चलिए कि मैं ट्विटर पे लिख दिया था कि इंग्लैंड की जो जीत है वो मुझे साफ नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से इंग्लैंड के नहीं नहीं मैं लिख दिया था, आप देखिए, मैं आप देखेंगे मुझे, मैंने बिल्कुल लिख दिया था।
हम्म। अच्छा हुआ लिखा नहीं आपने। <laughs> हाँ। हम्म।
एक समय ऐसा आ गया था कि जब जॉस बटलर और डेविड मलान बल्लेबाजी कर रहे थे उस समय ऑलमोस्ट ऐसा लग रहा था कि इंडियन टीम के हाथ से जीत छीन के वो ले जाएंगे, लेकिन यही थोड़े से जो एक्सपीरियंस होता है यही वो मात थोड़ी सी इंग्लैंड की टीम खा गई।
हाँ। हम्म। हम्म।
अगर भारत की तरफ से कोई एक्सपीरियंस बल्लेबाज होते तो वो इस जीत को इतनी आसानी से तोहफे में नहीं देते।
हम्म।
देखिए एक समय आप बहुत सेट हो चुके थे, वहां से आपने इस मैच को ना ऑलमोस्ट थ्रो कर दिया। देखिए आपका जीरो फॉर वन थे, फिर आप वन थर्टी फोर टू है, यानी कि 130 रन बनाए आपकी दूसरे नंबर की साझेदारी ने।
हम्म। एग्जैक्टली। हाँ।
उसके बाद 140 पे विकेट गिरा, 142 पे गिरा, फिर 142 पे गिरा, यानी कि 130 से लेके 142 के बीच में 2 3 4 5 आपके 12 रन पे चार बल्लेबाज आउट हुए हैं।
फिर बैक टू बैक गिरे हैं और चार बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज।
Jos Buttler, Jonny Bairstow, David Malan, Eoin Morgan कप्तान आपके।
हाईएस्ट रन मेरे ख्याल से मलान ने बनाए हैं सेवेंटी प्लस
इस मैच में हाई इंग्लैंड की तरफ से 68।
सिक्सटी एट हाँ सिक्सटी एट हाँ हाँ।
भाई साहब कप्तान को मत भूलिए, विराट ने बनाए हैं इंग्लैंड, हाँ इंग्लैंड की तरफ से।
नहीं नहीं मैं इंग्लैंड की बात कर रही हूँ, इंग्लैंड की बात हाँ।
और सीरीज में भी सबसे ज्यादा रन कप्तान Virat Kohli के हैं और तीन मैच में जिन विराट तीन जिन मैचेस में Virat Kohli ने अर्धशतक बनाया है उन तीनों मैचेस में Virat Kohli नाबाद भी गए हैं।
कप्तान Virat Kohli ने बनाया हाँ। हम्म। चलिए नाबाद गए और अब देख लेते हैं कि आ, हमारे जो व्यूअर्स जुड़ रहे हैं उनके क्या क्या मैसेजेस आ रहे हैं आ, क्योंकि लगातार बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन हमारी हमारे व्यूअर्स के साथ भी होती है वैभव। बहुत सारे लोग जुड़े हैं।
एक सवाल ले लीजिए फिर हम भी।
Congratulations team India, best of luck. Surya Kumar और ईशान किशन को नहीं आउट आउट नहीं करना चाहिए। मतलब अच्छा, हमारी चर्चा पे ही दीपेन रजंक कह रहे हैं कि सूर्य कुमार और ईशान किशन को बाहर नहीं करना चाहिए।
नहीं, नहीं हमने कहा
क्या पता, नहीं हमने ये नहीं बोला, लेकिन वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहे हैं। क्या पता जो टीम जाए पंद्रह सोलह मेंबर्स की उसमें हो है?
जरूर होंगे ना, जिस तरीके से परफॉर्मेंस रहा है अभी तो होंगे।
अच्छा, चंद्रेश्वर कुमार चानू जी कह रहे हैं India is very best team, पहले टेस्ट चैंपियनशिप की टिकट, फिर जोफ्रा आर्चर का बल्ला, <laughs> उसके बाद टी ट्वेंटी में अपने नाम को और भी किया मजबूत।
<laughs> अच्छा कुमार दीपक पूछ रहे हैं धवन को क्यों नहीं खिलाया नहीं है, मतलब ये पूछना कुछ ऐसा चाह रहे हैं।
शिखर धवन को।
देखिए मेरा ये मानना है कि शिखर धवन अपना टी ट्वेंटी क्रिकेट में बेस्ट दे चुके हैं और इस यंग लाइनअप के साथ देखिए हमें ये भी याद रखना चाहिए कि 2007 जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आप जीते थे एक ऑलमोस्ट आप यंग टीम के साथ गए थे, एक दो खिलाड़ी थे जो थोड़े से सीनियर ज़्यादा थे, जिसमें अगर मैं बात करूँ तीन चार भी खिलाड़ी शायद सीनियर ज़्यादा थे, बाकी सब जो खिलाड़ी थे वो काफ़ी युवा थे।
हम्म हम्म हाँ।
तो आप ज़रूर चाहते हैं कि सीनियर्स सीनियर्स आपके पास हैं Virat Kohli और Rohit Sharma के रूप में, ये दो ऐसे खिलाड़ी जो काफ़ी सीनियर हैं।
मोहित भी इस यही सवाल पूछ रहे हैं। हाँ हम्म
उसके अलावा थोड़ी यंग टीम ही लेकर जाइए, यंग खिलाड़ियों ने आपको दिखाया कि क्या कर सकते हैं। तो शिखर को आप ओडीआईज में खिलाइए।
कैलिबर दिखाया।
हालांकि मेरा ये भी मानना है कि 2023 वर्ल्ड कप तक शिखर ओडीआईज टीम में रहेंगे, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलेंगे नहीं, इसके ऊपर बहुत सारे सवाल रहेंगे,
हाँ अच्छा, मोहित कुमार भी इसी से जुड़ा सवाल पूछ रहे हैं कि क्या टी ट्वेंटी में एज एन ओपनर वापसी हो पाएगी धवन की? मुश्किल लग रहा है, मुश्किल लग रहा है ना।
नहीं हो पाएगी, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। देखिए जिस तरह धवन को भी मतलब मौके काफ़ी सालों से मिलते आ रहे हैं और टी ट्वेंटी क्रिकेट में जो धवन का इम्पैक्ट था वो जो उसने देखिए अब धीरे धीरे ना खत्म होता जा रहा था।
हम्म हम्म
तो एक समय तक ही आप पे जो टीम्स हैं वो थोड़ा सा दाव लगाती हैं, उसके बाद फिर कुछ ज़्यादा हम कह नहीं सकते।
हम्म। Bhuvi is the best Kumar Deepak कह रहे हैं। बिल्कुल भुवनेश्वर ने अपनी साइलेंट परफॉर्मेंस दिखाई है
भुवनेश्वर बहुत अच्छे गेंदबाज है, Bhuvneshwar Kumar जब भी खेले उन्होंने अच्छा खेला है, हमेशा उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है और एक नित्य बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस रहा है।
और टीम के लिए खाता खोला इन्होंने कई बार पिछले मैच में, इस मैच में।
अच्छा पर, कई बार क्या होता है जब जसप्रीत बुमराह मोहम्मद शमी खेल रहे होते हैं तो थोड़ा छुप जाते हैं कि जब आपको मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह का और इंटरनेशनल क्रिकेट में ज़्यादा बढ़ चुका है इनसे। एक समय जब शुरुआत हुई थी इंटरनेशनल करियर में तब उस समय भुवी का ऑरा बहुत ज़्यादा था as compare to Mohammed Shami, ये दोनों एक साथ ही आए थे। लेकिन मोहम्मद शमी ने जो टेस्ट क्रिकेट में किया, वनडेज में किया, टी ट्वेंटी में किया पिछले कुछ सालों में, तो उनका थोड़ा सा ऑरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया।
अच्छा, और Bhuvneshwar Kumar की बात की जाए, आज सबसे किफायती गेंदबाज साबित हुए हैं Bhuvneshwar Kumar.
और अरुण कुमार कह रहे हैं कोहली को आगे आना गुड डिस्कशन। देखिए आप अगर इससे पहले हमारे आईपीएल के वीडियोस देखेंगे, इससे पहले मेरी ज्योत्सना की जब भी बातचीत हुई है तो मेरा तो हमेशा से ही मानना रहा कि Virat Kohli, देखिए उन्होंने जब आईपीएल में चार शतक बनाए थे 2016 में, वो चारों शतक Virat Kohli ने ओपनिंग करते हुए बनाए थे। उसके बाद एक शतक आपका Virat Kohli का दो साल पहले पिछले पिछले सीजन में शायद विराट ने नहीं बनाया, उससे पिछले सीजन में Virat Kohli ने शतक बनाया था आईपीएल में 2019 में, वो तब शायद मिडल ऑर्डर में आए थे। लेकिन चार शतक जो Virat Kohli ने बनाए 2016 में ओपनिंग करते हुए बनाए, तो Virat Kohli T twenty cricket में as a opener hit a boss.
अच्छा, और कई बार हम लोग विराट के ओपन करने को लेकर भी बात कर चुके हैं कि मतलब बड़ा ही सस्पेंस रहता है कि टीम जीत नहीं रही है, क्या विराट ओपन करते हुए नजर आएंगे?
और जो जो देखिए आज वो सब लोग कहाँ गए जो कह रहे थे कि पिछले मैच में रोहित की कप्तानी की वजह से जीत गए, आज तो वो लोग नहीं कहेंगे कि विराट की कप्तानी की वजह से जीत गए।
हाँ,
तो देखिए अब ये सब बातें ये सब बातें हाँ।
टीम एफर्ट है।
हमें करनी बंद कर देनी चाहिए। देखिए आप रोहित विराट दोनों देश के खिलाड़ी हैं, देश के लिए खेलते हैं, और जो आप लोगों के बीच में एक लड़ाई चलती है कि रोहित अच्छे हैं विराट अच्छे हैं, बिल्कुल अच्छी एक रहनी चाहिए, लेकिन एक दूसरे के ऊपर थोड़ी छींटाकशी कम होनी चाहिए कि देखिए Virat Kohli ही अल्टीमेटली इस टीम के कप्तान है, इस सीरीज में सबसे ज़्यादा रन भी Virat Kohli के हैं, तो देखिए विराट को वो रिस्पेक्ट वो डिजर्व करते हैं और उन्हें मिलनी भी चाहिए।
अच्छा, आ, अब ओडीआई को लेकर क्या अपडेट है आपके पास, कहाँ मैचेस हो रहे हैं?
पुणे में होना है और ओडीआई मैच के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे तेईस तारीख को।
हाँ, तो थोड़ा एक हिंट दे जाते हैं ना मैच की लोग, मतलब वेन्यू फाइनल है,
<laughs> पुणे में ही हो रहे हैं, पुणे में तीनों मैचेस हो रहे हैं और जो भी जैसे खिलाड़ी हैं शुभमन गिल हों, कृणाल पांड्या हों, युजवेंद्र चहल हों, ये नहीं नहीं इंडियन टीम के साथ जुड़ गए हैं।
ठीक है, ये सब अब हमें वहीं मिलेंगे।
हाँ। अभी मुझे एक बहुत अच्छा वीडियो मैंने तस्वीर देखी कि कृणाल पांड्या से शायद Virat Kohli काफ़ी समय बाद मिले होंगे, तो कृणाल पांड्या से जाके आई थिंक उनके फादर की जो डेथ हो गई थी उसके बारे में शायद विराट ने उनसे कुछ बात की जो मेरे को देख के लगा, जो एक्सप्रेशन मुझे समझ आए। तो ठीक है, विराट ने कृणाल से भी मुलाकात कर ली है, कुलदीप से भी शायद दोबारा मुलाकात हो ही गई होगी, शुभमन गिल से भी हो गई होगी, तो अच्छा है अब ओडीआई सीरीज जीते हैं आप।
विराट की मतलब अब ये लोग आज का दिन रेस्ट करेंगे और कल सीधे फिर रवानगी होगी पुणे के लिए, क्योंकि जो ओडीआई के तीन मैचेस होने हैं वो पुणे में होने हैं।
बिल्कुल,
और इसी हाँ हमारी भी रवानगी होगी क्योंकि अब हम भी चलते हैं, घर जाएंगे।
अब हमारी भी रवानगी होनी चाहिए।
आपने डिनर कर लिया?
हाँ, काफ़ी देर पहले।
मैंने भी कर लिया।
<laughs>
<laughs> तो अब क्या करना है, डिनर तो हो गया हमारा, हम लोग बस घर जाएंगे। आप लोग भी आ, और क्रिकेट भी खत्म हो चुका है, हमारा शो भी बस खत्म होने वाला है। आराम कीजिए, कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे। कल विमेंस क्रिकेट पर भी बात करेंगे, कल ओडीआई के जो मैचेस हो रहे हैं उन पर भी बात करेंगे। पहला मैच तेईस तारीख को है, तेईस तारीख को पहला match and then followed by rest of the two matches.
जी।
फिलहाल आप लोग हमारे साथ जुड़े, इस चर्चा का हिस्सा बने, बहुत शुक्रिया। Good night.
मैदान पर जब विराट का बल्ला चलता है तो खबर बनती है।
और क्रिकेट की हर खबर बताते हैं हम आपको IndiaTV cricket YouTube channel पर, तो जरूर करें सब्सक्राइब और भूलें ना बेल आइकन दबाना। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।